हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी को मेरे YouTube channel English learn with Rohit पे। आज हम लोग इस क्लास में Adjective को कवर करने वाले हैं। इसके पिछले दो वीडियो में हम लोग नाउन और प्रोनाउन को कवर कर चुके हैं। आप यदि नहीं देखे हैं तो मैं उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगा, वहां से भी जाकर आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए आज की क्लास को हम लोग बिना देरी किए हुए आज की क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम लोग Adjective का डेफिनेशन देखते हैं कि Adjective होता क्या है। Adjective, an adjective is a word that qualifies a noun और प्रोनाउन। मतलब Adjective वह शब्द होता है जो किसी नाउन या प्रोनाउन की विशेषता प्रकट करता है या विशेषता बतलाता है। एग्जाम्पल देखते हैं इसका। अ गुड गर्ल, मतलब यहाँ पे जो गर्ल है क्या है, या नाउन है। जो गुड हो जाएगा क्या हो जाएगा, Adjective हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे विशेषता बतला रहा है कि गर्ल कैसी है, यानी गर्ल कैसी है, गुड यानी अच्छी गर्ल है। अ फास्ट ट्रेन, यानी ट्रेन का हो गया यहाँ पे नाउन हो गया। ट्रेन कैसा है यानी फास्ट है, यानी फास्ट यहाँ पे क्या हो जाएगा, Adjective हो जाएगा। यहाँ पे विशेषता बतला रहा है कि ट्रेन फास्ट चल रही है। और टेल बॉय, या बॉय क्या है, या नाउन है, और टेल क्या हो जाएगा यहाँ पे, Adjective हो जाएगा, क्योंकि विशेषता बतला रहा है कि बॉय क्या है, टॉल यानी लंबा है। यहाँ, यहाँ गुड फास्ट टेल क्रमशः गर्ल ट्रेन बॉय विशेषता प्रकट कर रहे हैं, इसलिए ये Adjective हो जाएगा। यहाँ पे हम टाइपिंग करके समझाए हुए हैं कि ट्रेन, गर्ल और बॉय क्या है, यह तीनों नाउन है, और नाउन की विशेषता क्या बतला रहा है यहाँ पे, गुड, फास्ट और टेल। चलिए और हम लोग आगे देखते हैं। अब सबसे पहले हम लोग kinds of adject, kinds of adjective, adjective के निम्नलिखित दस प्रकार होते हैं। पहला होता है क्वालिटेटिव Adjective। क्वालिटेटिव Adjective, सबसे पहले तो हम इसका डेफिनेशन देखते हैं कि क्वालिटेटिव Adjective होता क्या है। ऐसे Adjective जो किसी व्यक्ति या वस्तु के रूप, रंग, आकार, प्रकार, गुण, दोष आदि के गुणों का वर्णन करते हैं क्वालिटेटिव Adjective कहते हैं। जैसे अ ब्यूटीफुल गर्ल, गर्ल यहाँ पे कैसी है, ब्यूटीफुल है, यानी यहाँ पे क्या बतला रहा है, उसका रंग बतला रहा है कि यानी सुंदर है। फिर यहाँ पे क्या है, अ ब्रेव बॉय, यानी बॉय कैसा है, यानी ब्रेव है, यानी क्या ब्रेव मीन्स क्या होता है, बहादुर है। यानी अब नेक्स्ट है अ वाइट गोट, बकरी कैसी है, उजली है, तो यानी उसका रंग बतला रहा है। हॉट वाटर, वाटर कैसा है यानी पानी कैसा है, गर्म है। अब हमारा नेक्स्ट जो Adjective है प्रॉपर Adjective, क्या पढ़ेंगे इसको, प्रॉपर Adjective हैं। ऐसे Adjective जो प्रॉपर नाउन से बनते हैं उन्हें प्रॉपर Adjective कहते हैं। जैसे Indian police, Indian police, American embassy, American embassy, Italian company, Indian police, American embassy, Italian company.
अब हमारा नेक्स्ट जो Adjective है वो है क्वांटिटेटिव Adjective. नेक्स्ट क्या है? क्वांटिटेटिव Adjective, जो थर्ड में है। ऐसे Adjective जो किसी वस्तु की क्वांटिटी यानी मात्रा वजन का बोध कराते हैं उन्हें क्वांटिटेटिव Adjective कहते हैं। जैसे much, little, no, none, some, any, whole. ऐसे Adjective हमेशा सिंगुलर नंबर में अनकाउंटेबल नाउन के लिए प्रयोग किए जाते हैं। ऐसा ऐसा नाउन जो गिना नहीं जा सकता उन्हीं में इसको प्रयोग करते हैं। जिस नाउन का, जिस नाउन का क्वालिफाई करते हैं उसे हमेशा सिंगुलर में होना चाहिए। अब हमारा जो फोर्थ में है वो है न्यूमेरिकल Adjective. क्या है? न्यूमेरिकल Adjective. ऐसे Adjective जो नंबर यानी संख्या का बोध कराते हैं उन्हें न्यूमेरिकल Adjective कहते हैं। जैसे वन टू थ्री क्या हो रहा है? संख्या का बोध हो रहा है यहाँ पे। E T C, first second third E T C, many few several. Adjectives हमेशा काउंटेबल नाउन के साथ प्रयोग किए जाते हैं। ऐसे Adjective हमेशा यानी न्यूमेरिकल Adjective हमेशा काउंटेबल नाउन के साथ प्रयोग किए जाते हैं। जो फिफ्थ Adjective है क्या है? डेमोस्ट्रेटिव Adjective. ऐसे Adjective जो किसी व्यक्ति या वस्तु की ओर संकेत करते हैं उन्हें डेमोस्ट्रेटिव Adjective कहते हैं। जैसे this, that, these, those, any, such, other. यानी ऐसे Adjective जो किसी व्यक्ति या वस्तु की ओर क्या करते हैं? संकेत करते हैं, उन्हें डेमोस्ट्रेटिव Adjective कहते हैं। जैसे दिस मतलब यह, दैट मतलब वह, दीज मतलब ए, दोज का मतलब वे, एनी मतलब कोई। यानी सब Adjective क्या हो जाएंगे? डेमोस्ट्रेटिव Adjective. जो हमारा नेक्स्ट है डिस्ट्रीब्यूटिव Adjective. नेक्स्ट जो है डिस्ट्रीब्यूटिव Adjective. ऐसे Adjective जो व्यक्तियों या वस्तुओं का एक एक करके या एक एक समूह करके अलग अलग बोध कराते हैं, यानी एक एक करके या एक एक समूह करके अलग अलग बोध कराते हैं उन्हें डिस्ट्रीब्यूटिव Adjective कहते हैं। जैसे देखते हैं ईच, एवरी, आइदर, नाइदर। यानी ये जितने भी Adjective होते हैं क्या होते हैं? डिस्ट्रीब्यूटिव Adjective. जो नेक्स्ट है हमारा इंट्रोगेटिव Adjective. नेक्स्ट क्या है? इंट्रोगेटिव Adjective. ऐसे Adjective जो प्रश्न पूछने के काम आते हैं, यानी ऐसे Adjective जो प्रश्न पूछने का काम आते हैं उन्हें इंट्रोगेटिव Adjective कहते हैं। जैसे व्हाट, व्हाट से क्या होता है? प्रश्न पूछा जाता है यानी क्वेश्चन किया जाता है। जैसे what is, what is your name, जैसे what is your name, what is this, which, which, whose. जो हमारा नेक्स्ट Adjective है possessive Adjective. इसका सबसे पहले हम लोग डेफिनेशन देखते हैं। ऐसे Adjective जो संबंध का बोध कराते हैं, possessive Adjective में है ऐसे Adjective जो संबंध का बोध कराते हैं उन्हें possessive Adjective कहते हैं। जैसे माई, माई का मतलब क्या होता है? मेरा। इससे क्या हो रहा है?
संबंध का बोध होता है। माई यानी मेरा, इससे संबंध का बोध हो रहा है। आवर का मतलब हमारा, your, his, her, its, their. Possessive adjective, ऐसे Adjective जो संबंध का बोध कराते हैं उन्हें पोजेसिव Adjective कहते हैं। जैसे my, our, your, his, her, its, their, यानी माई, यानी माई से क्या हो रहा है, संबंध बतलाया जा रहा है, यानी मेरा, आवर यानी हमारा। पोजेसिव Adjective का प्रयोग हमेशा नाउन के पहले होता है। पोजेसिव नाउन का प्रयोग हमेशा नाउन के पहले होता है। हमारा एम्फेसिंग Adjective, सबसे पहले हम इसका डेफिनेशन देखते हैं। ऐसे Adjective, ऐसे Adjective जिनका प्रयोग नाउन से पहले उस पर विशेष जोर देने के लिए किया जाता है, यानी नाउन से पहले विशेष जोर देने के लिए किया जाता है, उन्हें एम्फेसिक Adjective कहते हैं। जैसे ओन, वेरी, ओन वेरी क्या हो जाएगा, एम्फेसिंग Adjective हो जाएगा। आज की क्लास के हमारा सबसे लास्ट जो Adjective है क्या है, एक्सक्लेमेटरी Adjective. सबसे पहले हम इसका डेफिनेशन देखते हैं। व्हाट का प्रयोग एक्सक्लेमेटरी Adjective के रूप में किया जाता है, जैसे व्हाट एन आइडिया. What का प्रयोग एक्सक्लेमेटरी Adjective के रूप में किया जाता है, जैसे what an idea, what a blessing. What a blessing क्या हो जाएगा, एक्सक्लेमेटरी Adjective हो जाएगा, एक्सक्लेमेटरी Adjective हो जाएगा। यदि आप सभी को यह क्लास अच्छा लगा हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे साथ बने रहिए। नेक्स्ट क्लास में हम लोग वर्ब को कवर करने वाले हैं, तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।